देव की ex girlfriend Kim Gozon वापस आ जाती है एंड आते ही हमारी मैक्स को ब्लेम करने लगती है, ये बोलकर कि तुमने मुझसे मेरे इंपॉर्टेंट पर्सन्स छीन लिए। मैक्स कुछ नहीं बोलती। किम देव को बोलती है, हाय बेब, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। उसे देव से बात करना होता है। देव मैक्स को भरोसा दिलाता है कि वो बस बात करने जा रहा है। किम देव को बोलती है वो अभी भी उससे प्यार करती है एंड उसे अपने लाइफ में वापस चाहती है, जिस पर देव बोलता है, हमारे बीच उस दिन ही सब कुछ एंड हो गया था जिस दिन तुमने मुझे चीट किया था। किम उसे किस करने जाती है, देव पीछे हट जाता है। ये सब देखकर हमारी मैक्स थोड़ी हर्ट होती है। किम इतनी आसानी से हार नहीं मानती। वो बोलती है, तुम जितना दूर भागोगे उतना ही मुझे मज़ा आएगा तुम्हें फिर से अपना बनाने में। इसी बीच मैक्स के फ्रेंड्स उसे किम के बारे में बताते हैं। इसे मैक्स को बताती है कि Kim and Dev childhood friends है एंड एक दूसरे के फर्स्ट लव भी है। नाई मैक्स से कहती है, तुझे संभल कर रहना होगा एंड देव को किम से बचा कर रखना होगा। उसी दिन Dev and Max basketball court में मिलते हैं। देव मैक्स को बताता है कि उसके एंड किम के बीच अब कुछ नहीं है, सब कुछ एंड हो गया है। देन वो उसके एंड किम के ब्रेकअप का रीज़न बताता है। किम को यूएस में मॉडलिंग कॉन्ट्रैक्ट मिला था, सो वो स्कूल छोड़कर चली गई थी। दोनों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप ठीक ही चल रहा था। तभी एक दिन देव ने अपने एक फ्रेंड के इंस्टाग्राम स्टोरी पर किम को दूसरे लड़के को किस करते हुए देखा। देव के पूछने पर किम ने बोला कि वो बहुत ड्रंक थी, उसे होश नहीं था। देव किम पर ट्रस्ट करता था, सो वो उसे माफ़ कर देता है। बट कुछ दिन बाद वो फिर से किम को उसी लड़के को किस करते हुए देखता है। इस बार वो किम को माफ़ नहीं करता एंड करेगा भी क्यों, गलती एक बार होती है, बार बार नहीं। देव हमारी मैक्स को बोलता है, जब हमारा रिलेशनशिप स्टार्ट होगा मैं तुम्हें कभी चीट नहीं करूंगा, हमेशा तुमसे लॉयल रहूंगा। देन हम देखते हैं किम मैक्स से मिलने द बर्प आती है। वो मैक्स से पूछती है, क्या तुम देव को पसंद करती हो? मैक्स जवाब नहीं देती। किम बोलती है, मैं अभी भी देव से प्यार करती हूँ, उसे हर्ट होते हुए नहीं देख सकती, इसीलिए जानना चाहती हूँ कि तुम देव को लाइक करती हो या नहीं। मैक्स बोलती है, मुझे नहीं पता, एंड वैसे भी तुम्हें इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, तुमने तो उसे चीट किया था ना, एंड अगर तुम्हारे चीट करने को तुम प्यार करना बोलती हो तो सॉरी, देव के लिए मेरा प्यार तुम्हारे जैसा नहीं है। देन हम सभी फ्रेंड्स को द बर्प में देखते हैं। मिक्स हंटर एंड इसेई का डांसिंग वीडियो देखकर अपसेट होता है। देव उससे पूछता है, तुम ठीक हो ना? मिक्स अपने इमोशंस छुपाने की कोशिश करता है। देव पूछता है, तुम हंटर को बहुत लाइक करते हो ना? मिक्स थोड़ा नर्वस हो जाता है बट देन हाँ बोलता है। बट उसे ये भी पता होता है कि हंटर इसे को लाइक करता है। साइड से लॉर्ड बोलता है, मिक्स तू हार मत मान, मुझे नहीं लगता कि हंटर एंड इसे का कुछ हो सकता है, तो इजीली इसे को रिप्लेस कर सकता है। हंटर को भी तेरी तरह पिंक चीज़ें पसंद है। वो इनडायरेक्टली हंटर को गे बोलता है, जिस पर एली बोलती है, अगर किसी लड़के को पिंक कलर पसंद है इसका मतलब ये नहीं कि वो गे है। पिंक मतलब गर्ल्स एंड ब्लू मतलब बॉयज़, ऐसा नहीं होता। कलर का कोई जेंडर नहीं होता एंड वैसे ही खिलौनों के भी कोई जेंडर नहीं होते। गर्ल्स चाहे तो कार से भी खेल सकते हैं एंड वैसे ही बॉयज़ डॉल से खेल सकते हैं। सो अपनी इस पुरानी सोच को ज़रा बदलो।
देन मैक्स अंदर आती है। देव एंड वो बातें करते हैं एंड साथ में सेल्फी भी लेते हैं। बाकी के सभी दोनों को टीज करने लगते हैं। देव मैक्स से पूछता है, क्या मैं तुम्हारे हार्ट में अकाउंट ओपन कर सकता हूँ? जिस पर मैक्स बोलती है हाँ ज़रूर, बट उससे पहले तुम्हें डैड से परमिशन लेनी होगी। जिस पर देव बोलता है कि वो डैड को प्रूफ करके दिखाएगा कि वो चेंज हो गया है। एली उसे ऑल द बेस्ट बोलती है। देव बोलता है, आज मैं तुम्हें घर छोड़ने जाऊंगा एंड डैड से बात भी कर लूँगा। मैक्स मना करती है क्योंकि उसे नहीं लगता कि यह सही टाइम है। वो पहले खुद डैड से बात करना चाहती है। वो देव से प्रॉमिस करती है कि वो इसी वीकेंड डैड से बात करेगी। देव मान जाता है। नेक्स्ट डे किम देव से मिलने आती है एंड सबके लिए फूड लाती है, बट देव एक्सेप्ट नहीं करता। वो बोलती है, एटलीस्ट हम फ्रेंड्स तो बन ही सकते हैं ना। देव जवाब नहीं देता। वो बोलती है, अगर तुमने मुझसे फ्रेंडशिप कर ली तो मैं तुम्हें मैक्स पर किसने अटैक किया ये पता लगाने में हेल्प करूँगी। देव को उसकी बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं होता। देन हम मैक्स को द बर्प में देखते हैं। वो हमेशा की तरह बाबू के लिए ईमेल लिखती है, बट इस बार वो डियर बाबू नहीं लिखती, डियर आरजे लिखती है। तभी कोई पीछे से आवाज़ देता है। मैक्स पीछे मुड़कर देखती है, वो आरजे होता है। मैक्स गुस्से में बोलती है, आरजे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? आरजे का नाम सुनकर सभी शॉक्ड हो जाते हैं एंड बोलते हैं, ये आरजे है? मैक्स बोलती है, हाँ। नाई बोलती है, क्या मजाक कर रही है, ये तो रैंडल एचावेज है, हमारा दुश्मन। मिक्स बोलता है, ये साउथ बे शार्क का कैप्टन है, लास्ट ईयर इसी के स्कूल ने हमारे स्कूल को हराया था। लास्ट ईयर की बात सुनकर मैक्स और भी गुस्सा हो जाती है। वो बोलती है, वाह, लास्ट ईयर भी तुम यहीं पर थे और मुझे लग रहा था कि तुम यूएस में हो। वो उसे समझाने की कोशिश करता है, बट मैक्स कुछ नहीं सुनना चाहती। उसके फ्रेंड्स आरजे को जाने बोलते हैं। तभी मिस बर्प आकर मैक्स को फूड डिलीवरी करने बोलती है एंड साथ में ये भी बताती है कि टैक्सी लेकर जाना, स्कूटर ख़राब हो गई है। एचआईवीस बोलता है, मेरे पास कार है, तुम मेरे साथ चलो। मैक्स मना करती है। तभी मिस बर्प बोलती है, तुम्हें लेट हो जाएगा, तुम इसी के साथ चले जाओ। मैक्स मना करती है, बट मिस बर्प नहीं मानती, सो उसे एचआईवीस के साथ जाना पड़ता है। डिलीवरी करने के बाद मैक्स उसे अवॉइड करने लगती है। वो बोलती है, मैं टैक्सी से चली जाऊंगी, तुम जाओ। वो मैक्स का पीछा नहीं छोड़ता। तभी मैक्स गिरने वाली होती है, वो उसे पकड़ लेता है। मैक्स को उसके साथ बिताए पल याद आ जाते हैं, साथ में बिलियर्ड्स खेलना, देन आरजे का उसको प्रपोज करना, उसे सब याद आने लगता है। वो इमोशनल हो जाती है एंड बात करने के लिए मान जाती है। आरजे बात किए जा रहा होता है, बट मैक्स कुछ नहीं बोल रही थी। वो बोलता है, बाबू प्लीज़ मुझसे बात करो। मैक्स बोलती है, मुझे फिर से कभी बाबू मत बोलना। आरजे बोलता है, बाबू I love you, please ऐसा मत करो, मुझसे बात करो। मैक्स बोलती है, अब तुम्हें पता चला कैसे फील होता है जब कोई तुम्हें रिप्लाई नहीं देता। वो सॉरी बोलता है। मैक्स बोलती है, तुमने ही कहा था ना कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हुआ तो क्या हुआ, हम ईमेल्स, चैट्स, वीडियो कॉल्स के थ्रू अपने रिलेशनशिप को बनाए रखेंगे। फिर ऐसा क्या हुआ था, तुम अचानक से गायब क्यों हो गए थे, तुमने रिप्लाई देना क्यों बंद कर दिया था?
आरजे उसे पूरी बात बताने लगता है। उसे यूएस में बास्केटबॉल खेलने के लिए scholarship मिला था, बट जब वो वहाँ पहुँचता है उसे पता चलता है कि वो scholarship किसी और को दे दिया गया है। बिना scholarship के ही उसे स्कूल स्टार्ट करना पड़ता है। वो यूएस में अपनी मॉम एंड स्टेप डैड के साथ रहता था। मॉम स्कूल के फीस पे करती थी। घर में रोज झगड़े होते थे। उसके स्टेप डैड उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे एंड एशियन लड़का था, सो स्कूल में रोज उसके साथ रेसिज्म होता था। मतलब उसकी लाइफ पूरी हेल थी। कोई फ्रेंड्स भी नहीं थे जिससे अपनी फीलिंग शेयर करता। सिर्फ मैक्स ही थी, बट उससे भी बात करने की हिम्मत नहीं होती थी, क्योंकि वो ऐसा बॉयफ्रेंड नहीं बनना चाहता था जो हमेशा अपनी हालत पर रोए एंड कंप्लेन करे। वो मैक्स पर बर्डन नहीं बनना चाहता था, सो उसे अकेले रहना ज़्यादा बेटर लगा। लास्ट ईयर वो जब फिलीपींस आया था वो मैक्स से मिलना चाहता था, बट उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किस मुँह से मैक्स के सामने जाए। बट then उसे लगा कि उसे एक बार मैक्स से मिलना चाहिए, सो वो द बर्फ में उसे ही ढूँढने गया था, बट वो नहीं मिल पाया। मतलब हमारी मैक्स ने उस दिन सही देखा था, वो आरजे ही था। देन वो हॉस्पिटल में भी गया था, बट मैक्स डिस्चार्ज हो गई थी। ये सब सुनने के बाद मैक्स को बुरा लगता है, वो उसे सॉरी बोलती है एंड देन उसे माफ़ भी कर देती है, बट वो फिर से रिलेशनशिप में नहीं जाना चाहती, वो बस फ्रेंड्स बनकर ही रहना चाहती है। एचआईवी अपसेट होता है बट देन मान जाता है एंड दोनों एक दूसरे को हग करते हैं। Next day Ellie and Max घर पर होते हैं। मैक्स को समझ नहीं आता कि वो देव को आरजे के बारे में कैसे बताए। एली बोलती है क्या हुआ? मैक्स उसे बताती है कि आरजे ही रैंडल एचावेज है। एली शॉक्ड होती है एंड बोलती है देव को किसी और से पता चले उससे पहले तुम्हें ही उसे बता देना चाहिए। नेक्स्ट डे मैक्स देव को मिलने बुलाती है एंड देन वो उसे रैंडल एचावेज के बारे में बताने ही जाती है, तभी मिक्स आकर बोलता है कि हेडमास्टर ने तुम्हें बुलाया है। वो देव को वेट करने बोलती है एंड मिक्स के साथ चली जाती है। वो अंदर आकर देखती है कि बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। हेडमास्टर उसे इन्फॉर्म करते हैं कि किम एंड कोले के हेल्प से इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई है। किम बोलती है तुम्हारे फ्रेंड्स ही तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन हैं। मैक्स को कुछ समझ नहीं आता। हेडमास्टर उसे बताते हैं कि चौको ने उस पर अटैक किया था एंड यहाँ हमें पता चलता है कि चौको इसे का स्टेप ब्रदर है। इसे उसे प्रोटेक्ट करना चाहती थी, इसलिए एमी एंड एली की बात सुनने के बाद भी उसने किसी को कुछ नहीं बताया। चौको मैक्स को मारना नहीं चाहता था, वो बस डराना चाहता था, बट मैक्स फाइट बैक कर रही थी, इसीलिए उसका हेड लॉकर में हिट हो गया था। एमी बोलती है ये सब एली एंड चौको का ही प्लान था। तभी कोले बोलती है इसमें तुम्हारा भी हाथ था और तुम तो चेक करने भी गई थी कि प्लान ठीक से चल रहा है या नहीं। मतलब उस दिन देव ने जिसे भागते हुए देखा था वो एमी थी। देव ने चौको को नहीं देखा था, वो दूसरी तरफ से भागा था। एमी बोलती है मैंने तुम दोनों को अपना फ्रेंड समझा था और तुम दोनों ने मेरे साथ धोखा किया। जिस पर किम बोलती है तुमने मेरे देव को किस करने की कोशिश की थी, उसे मुझसे छीनने की कोशिश की थी, ये उसका ही बदला है। जो भी देव को मुझसे छीनने की कोशिश करेगा उसके साथ ऐसा ही होगा।
बात को छुपाने के लिए एसे एंड खोले को एक वीक के लिए सस्पेंड किया जाता है and Ellie, Choco and Amy को स्कूल से निकाल दिया जाता है। घर पर डैड एली को बहुत चिल्लाते हैं। एली बार बार डैड एंड मैक्स से माफ़ी मांगती है। मॉम एंड डैड आपस में लड़ने लगते हैं। मॉम चाहती थी कि डैड स्कूल में अपील करे कि एली को स्कूल से ना निकाले, बट डैड नहीं मानते। उनका मानना होता है कि उसने गलती की है तो उसे पनिशमेंट भी भुगतना ही होगा, ताकि वो नेक्स्ट टाइम ऐसी गलती करने की हिम्मत ना करे। मॉम बोलती है, ये बस एक प्रैंक था, वो उसे मानना नहीं चाहती थी, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो? इसी बीच द बर्फ में सभी फ्रेंड्स एक साथ होते हैं। किसी को भी यकीन नहीं होता कि एलियन ऐसे ऐसा कर सकते हैं। हमारे देव को मैक्स की चिंता हो रही होती है। फिर हम देखते हैं मॉम एली को लेकर घर छोड़ के जा रही होती है। मैक्स उन्हें रोकने की कोशिश करती है। एली फिर से उसे सॉरी बोलती है। मैक्स पूछती है, तुमने मुझसे फ्रेंडशिप इसीलिए किया था ना? जिस पर एली बोलती है, मैंने पहले तुमसे फ्रेंडशिप की थी क्योंकि मैं डर गई थी, बट then मैंने तुम्हारी अच्छाई को देखा, मैंने जाना कि तुम कभी भी इस फैमिली को डिस्ट्रॉय नहीं करोगी, but at the end of the day मैंने ही अपने फैमिली को डिस्ट्रॉय कर दिया। मॉम आकर एली को जल्दी करने बोलती है। डैड उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं। एली फिर से मैक्स को सॉरी बोलती है एंड then चली जाती है। मॉम बोलती है, तुम भी तुम्हारी मॉम की तरह ही हो, हमेशा प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हो। देन मॉम एली को लेकर चली जाती है। मैक्स रोने लगती है एंड डैड को बार बार सॉरी बोलती है। डैड को नहीं पता होता है कि वो क्या करे।
एंड इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर एंड हो जाता है। अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ video को लाइक कर देना एंड चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, बाय।